आज से Rajasthan सरकार rising Rajasthan global investment summit 2024 आयोजित कर रही है। देश के प्रधानमंत्री जी इसका शुभारंभ करने के लिए Rajasthan में पधारे हैं। हम देश के प्रधानमंत्री जी का तमाम पधारे हुए इस समिट में भाग ले रहे तमाम उद्योगपतियों का बहुत बहुत हार्दिक स्वागत करते हैं, अभिनंदन करते हैं। हम चाहेंगे कि Rajasthan के अंदर उद्योगपतियों को उद्योग, उद्योग लगाने के लिए राज्य सरकार सुविधाएं दे और एक जो 12 महीने से लॉ एंड ऑर्डर की स्थिति बिगड़ी हुई है उसके ऊपर ज़रूर कंट्रोल करने की आवश्यकता है, जिससे यहाँ आने वाले जो भी उद्योगपति बंधु हैं उनको यहाँ अच्छा वातावरण मिले, निर्भीक और निडरता के साथ में वो अपना व्यापार कर सकें, जिससे हमारे नौजवानों को रोजगार मिलेगा, नौकरियां मिलेंगी, प्रदेश की प्रगति होगी। आज जिस प्रकार से सफाई व्यवस्था की गई है समिट को देखते हुए, इस प्रकार की सफाई व्यवस्था माननीय मुख्यमंत्री जी हमेशा रहे, ये प्रयास आपकी सरकार को करना चाहिए। कांग्रेस पार्टी हमेशा जो उद्योगपति Rajasthan में आते हैं उनके लिए जब हमारी सरकारें थी तब भी हमने बहुत अच्छे प्रयास किए थे, उचित वातावरण और उनको सुविधाएं प्रदान की थी। लेकिन एक बात ज़रूर मैं कहना चाहूँगा कि इस इन्वेस्टमेंट के बाद में केवल एमओयू नहीं कागज़ों पे, वो धरातल पे कितना इन्वेस्टमेंट होता है, कितना उद्योगपति आते हैं, कितने उद्योग लगाते हैं, कितने लोगों को यहाँ पर रोजगार मिलता है और इस समिट में कितना खर्चा हुआ, ये सब बातें प्रदेश की जनता जानना चाहती है। तो माननीय मुख्यमंत्री जी को, सरकार को ये सारी की सारी बातें प्रदेश की जनता को बतानी चाहिए। हम सब लोग मिलकर के इस Rajasthan कैसे प्रगति करे, इसमें हम सब साथ हैं, किसी में कोई दो राय नहीं हो सकती है। लेकिन जिस प्रकार का हम वातावरण देख रहे हैं, जिस प्रकार का जो चर्चाएं काफ़ी दिनों से सुन रहे हैं कि केवल Rajasthan सरकार कागजी खाना पूर्ति करके एक एमओयू की बड़ी श्रृंखला दिखाना चाहती है, उससे Rajasthan राइजिंग भी नहीं होगा और Rajasthan के युवाओं को नौकरी भी नहीं मिलेगी। इसलिए वास्तव में धरातल के ऊपर इनको उद्योगपतियों को किस प्रकार से यहाँ ला करके इन्वेस्टमेंट के लिए प्रेरित करके धरातल पे इन एमओयू को उतारा जाए, इस बात में Rajasthan की सरकार को गंभीरता से प्रयास करने पड़ेंगे और लॉ एंड ऑर्डर की स्थिति को भी उनको मेंटेन करनी पड़ेगी, जिससे निडरता के साथ में उद्योगपति आकर के Rajasthan में व्यापार कर सकें। धन्यवाद। सभी उद्योगपति बंधुओं का बहुत बहुत स्वागत कांग्रेस पार्टी की तरफ से, विपक्ष की तरफ से मैं सबका अभिनंदन करता हूं। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय Rajasthan.